ब्रमान की द्यविव शक्तियों से भरपूर इन स्विच वर्ड का अपयोग इस तरह से किया जा सकता है। पहला विना लाइन वाले सफेद कागस के टुकडे पर अपनी इच्छा को पूरा करने वाले स्विच वर्ड को छाट कर नीली या काली स्याही वाले पैंसे लिखें इस इच्छा पूर्सी चिट को एक जगह रखकर इस पर पानी से भरा शीशे, स्टील या किसी भी धातों से बना गिलास रखें और उसे ढक्त दें लगबग 1 मिनट के बाद से दिन भर थोड़ी थोड़ी देर बाद एक एक घूंट बरकर इसका पानी पीते रहें और पानी कम होने पर गिलास में और पानी डालते रहें हर बार पानी पीते समय अपनी इच्छा को पूरा होते हुए देखने की कलपना करें, हर घूंट इच्छा पूर्टी की एक खुराक है, जितनी बार थोड़ा थोड़ा पानी पीएंगे इच्छा उतनी जल्दी पूरी होई, इस क्रिया में समस्या के अनुसाल कुछ घंटे, क को चिट जला दे और नई इच्छा के लिए नई चिट बनाएं, दूसरा उपयोग स्विच वर्ट को किसी स्टीकर वाली टेप या डॉक्टर्स टेप पर लिख कर किया जाता है, इसे अपने शरीर के बाई तरफ हास पैल या किसी भी भाग पर चिपका दे, जो लोग बाई हां से काम करते हैं, वे अपनी दाई तरफ चिपाएं, खराब होने पर दूसरी चिट बनाएं और इच्छा पूरी होने पर चिट जला दें, तीसरी विधी के अनुसार स्विच वर्ट को कागस की चिट पर बनाकर अपने तक्ये के नीचे रखें, ताकि रात को सोने पर इस एक साथ इस्तिमाल किया जा सकता है, यदे किसी दूसरे विधी की हीलिंग या इच्छा पूर्टी के लिए स्विच वर्ड का इस्तिमाल करना है, तो एक आगस पर पहले उसका नाम लिखें, नाम के चारो तरफ बोल बंद घेरा यानि सर्कल बनाएं, फिर स्विच वर्ड अब एंजल नमबर लिखें, और उसके चारो तरफ बंद घेरा बनाएं, उस शीट पर पानी का गिलास रखकर उसे दिन भर बार बार एक एक घूट पानी पिलाते रहें, इसके अतिरिक उसके तक्ये के नीचे भी एक किट रख दें